गणित यानी कि Mathematics में हम कुछ और questions को देखते हैं यहाँ पर जो कि इंपॉर्टेंट है और कहीं ना कहीं क्वेश्चन इस प्रकार से पूछे जाते ही हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं, एक वृत्त और एक आयत के परिमाप एक समान है, तदनुसार यदि आयत की भुजाएं 18 सेंटीमीटर और 26 सेंटीमीटर हों तो वृत्त का क्षेत्रफल कितना होगा और पाई बराबर बाईस बटा सात लेना है। तो ये क्वेश्चन है, इसमें आयत की भुजाएं जो दिया हुआ है वो है 18 सेंटीमीटर और 26 सेंटीमीटर और एक वृत्त का बात कर रहा है, लेकिन इन दोनों का जो है परिमाप वो बराबर है, तो वृत्त का क्षेत्रफल कितना होगा ये कह रहा है। ऑप्शन है आपके पास 125 सेंटीमीटर, एक सौ पच्चीस सेंटीमीटर स्क्वायर, दो सौ तीस सेंटीमीटर स्क्वायर, पाँच सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर और छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर ये है। तो इसको हम लोग देखते हैं किस प्रकार से बनाते हैं। तो यहाँ पे एक वृत्त है और एक आयत है, मान लेते हैं ये है हमारा, और इसमें जो आयत की जो भुजाएं दी गई है वो है 26 सेंटीमीटर और एक है 18 सेंटीमीटर। आप लोगों को अच्छे तरीके से मालूम है कि जो आयत का परिमाप होता है, आयत का जो परिमाप होता है वो कितना होता है, तो वो होता है आपका दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई, ये होता है। तो यहाँ पर हम लोग साफ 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 कर लेते हैं, दो गुना यहाँ अट्ठारह और यहाँ पर हो गया अपना छब्बीस। तो ये हम लोगों का ऐड करने के बाद कितना हो गया, तो ये हो गया अपना आठ और छः चौदह के चार हासिल एक हो गया और ये चौवालीस, इधर दो है यहाँ पर। तो इस प्रकार से यहाँ पे अट्ठासी सेंटीमीटर निकल गया परिमाप, ये अपना हो गया अट्ठाईस सेंटीमीटर परिमाप। अब यही वाला जो है आयत का परिमाप वही कह रहा है कि वृत्त के परिमाप के बराबर है, ये कह रहा है, यानी कि परिमाप या परिधि यही होता है। तो अब हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि वृत्त का परिमाप या परिधि क्या होता है, ये टू पाई आर होता है, टू पाई आर होता है। ये जब दोनों बराबर हैं तो इसका मतलब हम लोग इसको 88 सेंटीमीटर भी कर सकते हैं इस प्रकार से। अब यहाँ पर हम लोग सारे वैल्यूज़ को रख लेते हैं, तो टू इंटू पाई बराबर बाईस बटा सात लेना है और आर इक्वल टू दिया हुआ है हम लोगों का यहाँ पे निकालने के लिए सबसे पहले तो, तो ये अट्ठाईस सेंटीमीटर हो गया। अब हम लोग यहाँ पे बाईस और इससे काटेंगे तो यहाँ पे हम लोग का दो हो जाएगा, जब साथ में काटेंगे तो, तो यहाँ से आर बराबर हम लोगों का हो गया फोर्टीन सेंटीमीटर, ये हो गया हम लोगों का आर, यानी कि यहाँ से इसका आर निकल गया। अब यहाँ पे वृत्त का क्षेत्रफल निकालने के लिए कह रहा है ना, तो हम लोगों को वृत्त का क्षेत्रफल मालूम है, वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर. अब हम लोग यहाँ पर वैल्यू रख देते हैं बाईस बटा सात गुना फोर्टीन इंटू फोर्टीन, तो ये हम लोग काट देंगे इस प्रकार से, तो ये हो जाएगा चौवालीस गुना एक सौ चौवालीस गुना यहाँ पे चौदह। तो हम लोग जैसे इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो हम लोगों का हो जाता है छः सौ सोलह, यहाँ पे हो जाता है हम लोगों का छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यही हमारा आंसर है। तो इस प्रकार से इसको बना सकते हैं। अब आप छः सौ सोलह जो हो गया वो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में देख रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर डी को यहाँ पे सही कर लेंगे। तो इस प्रकार से हम लोगों को ये जो क्वेश्चन है कि वृत्त का क्षेत्रफल निकालने कहा रहा था, इसको हम लोग आसानी से इस प्रकार से बना सकते हैं। सबसे पहले ये जो परिमाप है वहाँ से उसका यूज करने के बाद में परिधि निकालने के बाद में हम लोग आर फाइंड आउट कर लेंगे। फाइंड आउट करने के बाद सारा चीज़ हम लोग आसानी से कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यदि एक समचतुर्भुज के विकर्ण आठ सेंटीमीटर तथा छः सेंटीमीटर हो तो उसकी भुजा का वर्ग कितना सेंटीमीटर होगा, ये कह रहा है क्वेश्चन है। और ऑप्शन दिया है पच्चीस सेंटीमीटर, पचपन सेंटीमीटर, चौंसठ सेंटीमीटर और छत्तीस सेंटीमीटर, ये है ऑप्शन। तो यहाँ समचतुर्भुज कह रहा है तो समचतुर्भुज हम लोग मान लेते हैं ये हमारा एक समचतुर्भुज है, या इसको हम लोग इस प्रकार से भी ड्रॉ कर सकते हैं। एकदम सारे के सारे भुजाएं समान होती है। समचतुर्भुज के गुण मैंने आप लोगों को बताया, तो आप वहां पर भी जाकर के देख सकते हैं। तो यहीं पे बताते हैं इस वाले में, तो ये जो है एक विकर्ण है आठ सेंटीमीटर का, ये वाला हो गया, और दूसरा जो है वह छः सेंटीमीटर वाला है, तो ये है छः सेंटीमीटर वाला। तो यहाँ पर जो है विकर्ण जो होते हुए दोनों एक दूसरे को बराबर बराबर दो भागों में काटती है, तो ये इसके बराबर ये वाला हो जाएगा और इसके बराबर में हो जाएगा ये। तो यहाँ पे हम लोग देख लिए, यहाँ पर जो है एंगल जो बनता है वो विकर्ण वे लोग 90 डिग्री में काटते हैं, तो यहाँ पे एक समकोण त्रिभुज भी बनता है। तो मान लेते हैं हम लोग इस वाले त्रिभुज की बात करते हैं, तो जब ये और ये जो है छः सेंटीमीटर है, तो यहाँ ये तीन और ये तीन है, तो यहाँ पे हम लोगों को एक भुजा मिल गया है तीन सेंटीमीटर का। और इस वाले विकर्ण में बात करते हैं तो ये है आठ वाला, तो यह चार और यहाँ चार, तो दूसरा वाला हम लोगों को चार मिल गया, चार सेंटीमीटर। तो ये समकोण त्रिभुज है, तो अगला वाला जो हो गया ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा विकर्ण हो जाएगा, ये हमारा विकर्ण जो है यानी कि इसको कर्ण है। इस वाले त्रिभुज की बात करते हैं तो उसी प्रकार से इस समय भी सारे के सारे में बन जाएंगे। तो यहाँ पे हम लोग अब ट्रिपलेट को जानते हैं कि तीन चार और अगला कितना हो जाता है, तीन चार और अगला वाला जो होता है पाँच वाला होता है, तो ये होता है एक ट्रिपलेट। उसी प्रकार से ट्रिपलेट के बारे में भी मैंने आप लोगों को बताया और पिछले जो वीडियो था उसमें भी ट्रिपलेट के बारे में बताया था। तो यहाँ पर तीन चार हम लोगों को यहाँ पर दिख रहा है तीन और चार वाला, तो अगला वाला जो होगा वो पाँच ही होगा। तो कैसे होगा वो भी मैं आप लोगों को अभी बताऊंगा। तो अब यहाँ हम लोगों को पाँच मिल गया है, तो पाँच का जो है उस भुजा का वर्ग निकालने के लिए कह रहा है, तो पाँच का स्क्वायर क्या हो जाएगा पच्चीस। तो ऑप्शन आप ए में देख सकते हैं ये पच्चीस इसका उत्तर हो जाएगा। तो जो समचतुर्भुज है उसी का जो भुजा निकला वो हमारा कितना निकला पाँच निकला, तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो गया ये आंसर। तो यहाँ पे किससे निकालते हैं, ये हमारा कर्ण हो गया था, तो कर्ण का जो स्क्वायर होता है वो होता है हमारा इसको यहाँ से तीन और यहाँ से चार होता है, तो हम लोग लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर कर लेते हैं। तो यहाँ पे हो गया लंब का, इधर से अगर लंब मानते हैं तो ये हमारा चार का स्क्वायर हो जाएगा और नीचे वाला तीन का स्क्वायर, तो ये सोलह और ये नौ पच्चीस हो जाएंगे। अब ये कर्ण स्क्वायर है तो अब हम लोग यहाँ पे इसको सिर्फ और सिर्फ कर्ण करते हैं, कर्ण, तो कर्ण बराबर हो जाएगा ये पच्चीस का रूट, तो हमारा हो गया ये पाँच, तो इस प्रकार से पाँच सेंटीमीटर निकलेगा। तो ये पाँच हो गया, तो ये भी पाँच, ये भी पाँच और ये भी पाँच, तो इसी प्रकार से ये हमारा पाँच सेंटीमीटर निकलेगा। अब उसका जो वर्ग निकालने के लिए कहा था तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस, तो यही इसका उत्तर है जो आप लोग ऑप्शन नंबर ए में बना चुके हैं। क्वेश्चन है, दो प्रतिच्छेदी वृत्तों की उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई चौबीस सेंटीमीटर है, तदनुसार यदि उन वृत्तों के व्यास तीस सेंटीमीटर तथा छब्बीस सेंटीमीटर हों तो उनके केंद्रों के बीच की दूरी कितनी है। ऑप्शन तेरह सेंटीमीटर, चौदह सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर और सोलह सेंटीमीटर। तो ये चार ऑप्शन है। तो इसको देखते हैं किस प्रकार से बनाते हैं। तो यहाँ पे दो प्रतिच्छेदी वृत्त हैं, उसमें एक उभयनिष्ठ जीवा भी होगा, ये कह रहा है। तो मान लेते हैं हम लोग ये एक वृत्त है और दूसरा वृत्त ये है। इसके जो है केंद्र आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं, ये हमने ए मान लिया, ये बी मान लिया। चलिए उसके बाद में जो उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई है वह चौबीस है, तो यह यहाँ से यहाँ अगर हम लोग खींचे तो यही हमारा उभयनिष्ठ जीवा, और इसको हम लोग बड़ा ए और बी मान दिए तो ये ए भी हमारा दिया हुआ है चौबीस सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसको हम लोग मान लेते हैं, तो ये जो दोनों है केंद्र इनको भी मैं मिला देता हूँ यहाँ पर। तो इसको जो है वो दो भागों में बांट देते हैं, तो इसको अगर ओ मान लेते हैं तो यहाँ पे ए ओ बराबर आधा हो जाएगा, जब इसको हम लोग मिलाते हैं तो फिर ये और ये बराबर होता है तो ये बारह सेंटीमीटर हो जाएगा, और फिर ओ बी भी हमारा हो जाएगा बारह सेंटीमीटर, ये इस प्रकार से। अब यहाँ पे साथ साथ दिया हुआ है कि उन दो वृत्तों के व्यास तीस सेंटीमीटर है, तो मान लेते हैं कि ये जो है वृत्त इसका है यहाँ पे व्यास तीस है, तो इसका आर हो जाएगा हमारा पंद्रह, और ये है हमारा दूसरा वाला वृत्त, तो इसको भी हम लोग मिला दिए तो इसका व्यास छब्बीस दिया था तो यहाँ पे कितना हो जाएगा तेरह हो जाएगा। इसको ऐसे मिलाते हैं तो इधर भी तेरह हो जाएगा और ये इधर हो जाएगा तो पंद्रह हो जाएगा। अब यहाँ पे आप लोग ट्रिपलेट देख सकते हैं यहाँ पे किस प्रकार से, देखिए ये हमारा कितना हो गया, ये बारह हो गया है, तो ये हमारा कितना हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे ये बारह है, मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ यहाँ पे बारह है, कितना है ये वो बारह है। तो यहाँ पे ट्रिपलेट का कमाल देखते हैं, अभी ट्रिपलेट का कमाल देखते हैं। यहाँ पे देखिए ये कर्ण हो गया, ये हमारा समकोण बन गया यहाँ पर, तो ये कर्ण हो गया, ये बारह और ये कितना होगा, तो ये होगा देखिए बारह तेरह और कितना होता है पाँच, बारह तेरह और पाँच का ट्रिपलेट होता है। और इधर से भी देखते हैं इस वाले त्रिभुज में, तो ये बारह ये पंद्रह है, तो ये कितना होगा, तो ये हो जाएगा नौ, ये हो जाता है हमारा बारह, पंद्रह और नौ, तो ये भी ट्रिपलेट है, ये दोनों ट्रिपलेट हैं। तो यहाँ पे काम करेंगे तो यहाँ से यहाँ हम लोग का कितना निकल गया नौ और यहाँ से यहाँ पाँच निकल गया। तो इसके बीच का जो केंद्र का जो दूरी है वो हम लोग यहाँ से यहाँ मिला देंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये जो दोनों को है यानी कि फाइव प्लस नाइन बराबर चौदह हो जाएगा। तो ये इसका आंसर है और ऑप्शन नंबर आप बी में देख सकते हैं ये किस प्रकार से ये जो है समकोण त्रिभुज बन गया। तो आप लोग यहाँ से पाँच सेंटीमीटर और नौ सेंटीमीटर को निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार से आप ये जो है दोनों केंद्रों के बीच की दूरी को चौदह सेंटीमीटर निकाल सकते हैं। यहाँ पे ट्रिपलेट का ही कमाल है। तो आप लोग जानना है पाँच बारह तेरह होता है और एक नौ बारह पंद्रह होता है। ये दोनों ट्रिपलेट को भी ध्यान रखना है। मैंने पिछली वीडियोज में भी आप लोगों को ट्रिपलेट के बारे में बताया था कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनका कमाल इतना ज़्यादा है कि ट्रिगोनोमेट्री में बहुत ही आसानी से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो ये इस प्रकार से आप बना लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन पूर्णांक एक बटा तीन मीटर पर सेकंड की गति को यदि किलोमीटर प्रति आवर में व्यक्त किया जाए तो वह कितनी होगी। ये क्वेश्चन है, यानी कि मीटर पर सेकंड से आपको किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज करना है और ये वैल्यू दिया हुआ है। तो इसको हम सबसे पहले चेंज कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा दस बट्टा तीन मीटर पर सेकेंड। इसको हम लोगों को किलोमीटर प्रति घंटा में जाना है। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को पिछले वीडियोज़ में जो रेलगाड़ी वाले संबंधित प्रश्न थे उसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि ये जो है बड़ा यूनिट में हम लोगों को जाना है, मीटर पर सेकेंड से बड़े में जाना है। तो हम लोगों को क्या करना है, तो इसमें जो है यानी टेन बाई थ्री में हम लोगों को अठारह बट्टा पाँच से मल्टीप्लाई करना है। ये हम लोगों को करना होता है। जो बड़ा यूनिट में जाना पड़ता है तो हम लोगों को बड़ा को ऊपर रखते हैं और नीचे में छोटा को, यानी कि इस प्रकार से। तो ये सॉल्व कर लेते हैं तो तीन से इसका छः हो जाएगा, ये अपना हो जाएगा दो, ये कट जाएगा। तो अब हम लोग कितना हो गया, ये बारह हो गया। तो इस प्रकार से ये बारह किलोमीटर प्रति घंटा इसका आंसर हो जाएगा। और ऑप्शन नंबर डी में आप यहाँ पे देख सकते हैं बारह किलोमीटर प्रति घंटा है। तो आप लोग जो है वो किस प्रकार से आता है, ये जो है किलोमीटर प्रति घंटा और मीटर पर सेकेंड कैसे चेंज होता है वो मैंने आप लोगों को रेलगाड़ी वाले में बताया हूँ। तो आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के सारी चीज़ों को देख सकते हैं। तो ये इस प्रकार से बनेगा। जो है बड़ा यूनिट में जाना है तो आप लोगों को बड़ा को ऊपर रखना है, नीचे में छोटा यानी अठारह बटा पाँच को रख लेना है। तो आप इसको इस प्रकार से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समबाहु त्रिभुज का परिमाप छत्तीस सेंटीमीटर है, उस त्रिभुज के अंतर्वृत्त का क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में कितना होगा। यह कह रहा है ऑप्शन है बारह पाई, चौबीस पाई, छत्तीस पाई और नन ऑफ these. तो ये है समबाहु त्रिभुज जिसका परिमाप दिया है। तो मान लेते हैं हम लोग एक समबाहु त्रिभुज यहाँ पे बना लेते हैं, इसका तीनों भुजाएं बराबर होगा, ए बी और सी है ये, और इसके बीच में एक अंतर्वृत्त बोला है तो ये हम इस प्रकार से एक वृत्त ड्रॉ कर लेंगे यहाँ पर ही। तो ये एक वृत्त हो गया, इसका केंद्र हम लोगों ने ओ मान के रख लिया। चलिए तो यहाँ पे जो है समबाहु का परिमाप दिया हुआ है, तो मान लीजिए सारे के सारे बराबर हैं, तो ये इसका भुजा जो है वो मैंने ए मान लिया, यानी कि भुजा बराबर मैंने ए मान लिया। और परिमाप क्या होता है, तो तीनों भुजाओं का योग होता है, यानी कि थ्री ए बराबर कितना दिया हुआ है, छत्तीस दिया हुआ है। तो ए बराबर हम लोगों का निकल गया बारह, ये बारह सेंटीमीटर किसी एक भुजा का लंबाई निकला, यानी तीनों का निकल गया, ये हो गया। तो परिमाप जो होता है वो तीनों भुजाओं का योग होता है, तीनों भुजाओं का योग होता है। तो यहाँ से मैंने निकाल दिया बारह, ये हो गया बारह। अब यहाँ पे अंतर्वृत्त का सबसे पहले तो त्रिज्या निकालेंगे, यहाँ से इस प्रकार से ये मान लेते हैं हम लोग आर, आर और आर है। तो इसको कैसे करते हैं, अंतर्वृत्त का जो त्रिज्या है, अंतर्वृत्त का त्रिज्या, इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो ए बट्टा टू रूट थ्री, ए मतलब त्रिभुज का भुजा होगा और बाई टू रूट थ्री होता है, ये है। तो यहाँ से ए का वैल्यू हम लोगों ने फाइंड आउट कर लिया बारह बट्टा टू रूट थ्री कर लेंगे, तो इसको हम लोगों ने काट दिया तो छः बट्टा रूट थ्री हो गया। अब इसको रेशनलाइज करते हैं तो six by root three into ऊपर में भी रूट थ्री नीचे में भी रूट थ्री कर लिए, तो यहाँ से हम लोगों को कितना निकल गया, तो ये निकल गया हमारा छः रूट थ्री बट्टा ये हो गया तीन, तो इसे फिर काट देते हैं तो हमारा हो गया टू रूट थ्री, ये निकल गया हम लोगों का आर का वैल्यू, ये हमारा आर का वैल्यू निकल गया क्योंकि यहाँ पे त्रिज्या या आर निकालना था। अब यहाँ पर हम लोगों का क्या करना है, अंतर्वृत्त का क्षेत्रफल है, यानी कि ये वृत्त हो गया, तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, तो वृत्त का क्षेत्रफल जो होता है वह होता है पाई आर स्क्वायर होता है, पाई आर स्क्वायर. तो पाई तो पाई हम लोग रख लेंगे क्योंकि यहाँ पाई में ही आंसर है, तो पाई लिख लिए, आर का वैल्यू यहाँ पे लिख देते हैं टू रूट थ्री का स्क्वायर, तो ये हो गया हमारा पाई, और इसका हो गया चार और ये तीन, तो ये बारह हो जाएगा। यहाँ से इसको सोल्व करेंगे तो बारह, तो यहाँ पे बारह पाई, ट्वेल्व पाई इसका आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है आप लोगों को, तो यही इसका उत्तर हो जाएगा। तो ये जो क्वेश्चन था उसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए, बारह पाई आंसर। तो किस प्रकार से आया ये मैंने आप लोगों को बता दिया। तो यहाँ पे जो है अंतर्वृत्त का जो त्रिज्या है वो फॉर्मूला था ए बट्टा टू रूट थ्री होता है, जब कोई समबाहु त्रिभुज यहाँ पे दिया रहता है तो, तो इसको इस प्रकार से आप लोग सोल्व कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले चार बराबर वृत्त एक दूसरे को बाहर से स्पर्श करते हैं, तदनुसार उन चारों वृत्तों से घिरे हुए क्षेत्र का क्षेत्रफल सेंटीमीटर स्क्वायर में क्या होगा। ऑप्शन दिया हुआ है सोलह पाई, फोर ब्रैकेट के अंदर में फोर माइनस पाई, सोलह फोर माइनस पाई, चौंसठ sixty four four minus pi, ये चार ऑप्शन दिए हैं। तो इसको किस प्रकार से बनाते हैं इसको देखते हैं। तो यहाँ पे जो है चार बराबर वृत्त जो कि बाहर से स्पर्श करेंगे और उनका जो त्रिज्या दिया वो चार सेंटीमीटर है। तो मान लेते हैं यह एक हमारा वृत्त है, ये भी हमारा एक वृत्त है, ये भी हमारा एक वृत्त है और ये भी एक हमारा वृत्त है। तो ये जो है सारे के सारे बराबर हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा छोटा बड़ा बन गया, लेकिन ये जो है चार बराबर वृत्त यहाँ पे पहले ही कहा है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। उसका जो सेंटीमीटर है त्रिज्या में वो आर है, यहाँ से मान लेते हैं ये इसका केंद्र है, तो ये चार सेंटीमीटर, फिर यहाँ से भी ये चार सेंटीमीटर हो जाएगा, यहाँ से ये चार सेंटीमीटर, फिर यहाँ से ये भी चार सेंटीमीटर होगा, तो इधर भी चार, इधर भी चार, ये भी चार और ये भी चार हो जाएंगे, यानी कि रेडियस तो सबका बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पर है कि जो घिरा हुआ क्षेत्र होगा वृत्त से, यानी कि ये वाला जो है एरिया, जो मैं इसको यहाँ पे काला कर दे रहा हूँ थोड़ा सा, तो इसी का एरिया हमें निकालने के लिए कहा गया है।
तो ये अंदर में हमारा क्या बन गया, एक वर्ग बन गया है, जो कि उसका जो वर्ग होगा यहाँ पे जो वर्ग बन गया, मान लेते हैं ये ए, ये बी, ये सी और ये डी है, तो वर्ग ए बी सी डी की जो भुजा होगी वो क्या बन गई है, वो चार प्लस चार यानी कि आठ सेंटीमीटर की बन गई है। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। अब देखिए अगर इस केवल एक वृत्त में हम लोग देखते हैं तो ये क्या हो जाता है, हमारा त्रिज्याखंड हो जाता है। इसमें देखते हैं तो ये त्रिज्याखंड, इसमें देखते हैं ये त्रिज्याखंड, इसमें देखते हैं तो ये त्रिज्याखंड, यानी कि हमारा चार त्रिज्याखंड है यहाँ पर, आप लोगों को ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे हम जानते हैं त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, तो उसको भी मैं थोड़ा सा लिख देता हूँ। त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ये क्या होता है, तो ये होता है हमारा थीटा बट्टा तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर होता है, ये होता है। और यहाँ पे देखेंगे तो क्या बन रहा है, यहाँ पे एंगल हम लोग का 90 डिग्री बन रहा है, तो यहाँ थीटा इक्वल टू 90 हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा कितना है, चार है, त्रिज्याखंड कितना है, चार है, तो हम लोग सीधे एक ही बार में चार के चारों का कर देते हैं, ठीक है, तो हम लोगों को आसानी होगा। तो यहाँ पे फोर इंटू थीटा बट्टा तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर ये कर देंगे। और इसमें से जो है ये पहले हम लोग को बना क्या है, ये वर्ग बना है, तो वर्ग वाले से हम लोग इसको घटा देंगे, ठीक है, बाद में। तो इसको सबसे पहले सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हो गया हमारा 90, यहाँ पे लिखेंगे इसको तो 90 three sixty into five R कितना निकल गया, तो आर हम लोगों का यहाँ से यहाँ देख रहे हैं कितना है, चार है, तो चार चार करके लिख देंगे यहाँ पे फोर का स्क्वायर, ये हमारा चार और ये चार भी कट गया, तो हम लोग कितना हो गया, सोलह फाइव निकल गया है हम लोगों का। चारों त्रिज्यखंड इसका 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 और इसका, चारों त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, यानी चार त्रिज्यखंडों का क्षेत्रफल ये होगा हमारा सोलह पाई। अब हम लोगों को क्या करना है, ये जो वर्ग है उसमें से घटाना है, तो वर्ग का क्षेत्रफल हम लोग निकाल लेंगे, यहाँ से भुजा है तो भुजा स्क्वायर हो जाता है, यानी कि ए स्क्वायर मैं कर देता हूँ और ए बराबर हम लोग आठ लिख लेंगे, तो आठ का यहाँ पे स्क्वायर मैं यहीं पे कर देता हूँ, तो चौंसठ हो गया। अब इसको घटाने के लिए मैंने कहा है तो वर्ग का क्षेत्रफल माइनस चारों त्रिज्या खंडों का क्षेत्रफल, ये कर रहा है, होने से क्या निकल जाएगा, यानी छायांकित भाग, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, बराबर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे चौंसठ माइनस ये सोलह पाई हो जाएगा। तो हमारे कितना निकल गया, यहाँ से मान लेते हैं सोलह को कॉमन निकाल लेते हैं, तो यहाँ पे चार माइनस यहाँ कितना बच रहा है, पाई बच रहा है। तो ये है हमारा आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं कहाँ पर है। तो ऑप्शन नंबर ये है सी नंबर में सोलह फोर माइनस पाई, ये आंसर है हम लोगों का। यहाँ पे देख सकते हैं किस प्रकार से। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो राइट आंसर है। तो इसको इस प्रकार से बनाना है। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो आपका त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल सबसे पहले फाइंड आउट करना है, फिर वर्ग का जो है भुजा कितना बना था उसको देखने के बाद में उसका क्षेत्रफल निकालना है, और फिर वर्ग में से वर्ग का क्षेत्रफल में से त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल को घटा देंगे तो ये हमारा इस प्रकार से सोलह फोर माइनस पाई का आंसर आ गया है। तो इसको इसे ही सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयत की लंबाई और परिमाप पाँच अनुपात अठारह के अनुपात में है, तदनुसार उसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या होगा। ये है यहाँ पे आयत के बारे में कहा गया है, उसका लंबाई और परिमाप दिया हुआ है और चौड़ाई का अनुपात निकालना है। तो ये किस प्रकार से बनेगा इसको देखते हैं। तो मान लेते हैं यह हमारा एक आयत है ए बी सी और डी, और इसमें जो है हमने लंबाई को ए मान लिया है, चौड़ाई को बी मान लिए। ये आप लोगों को ध्यान रखना है, लंबाई हमारा ए है, चौड़ाई हमारा बी है। तो यहाँ पे इसको करना क्या है, परिमाप के बारे में सबसे पहले कहा गया है। तो हम लोग यहाँ पर परिमाप को देखेंगे। तो परिमाप बराबर क्या होता है, दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई, ये होता है। और यहाँ पे जो है लंबाई हमारा कितना है, तो लंबाई हमारा ए है और इसी का अनुपात दिया हुआ है पाँच अनुपात अठारह। तो हम लोग ए बट्टा टू ए प्लस बी कर सकते हैं और यही तो है हमारा पाँच बट्टा अठारह जो कि दिया हुआ है। तो यहाँ से हम लोग जो निकलता है उसको निकाल लेते हैं, क्या निकलता है तो देखते हैं। तो ये इसके साथ में कट जाएगा, तो ये हमारा हो गया नाइन ए बराबर five A plus five B. तो इस प्रकार से यहाँ देखते हैं फाइव नाइन ए और फाइव ए, यहाँ से फोर ए बराबर फाइव बी, ये निकल गया। अब इसके बाद में यहाँ पर हम लोग इसको लिखते हैं साफ साफ से इधर से फोर ए बराबर फाइव बी, तो यहाँ पे ए बट्टा इस बी को हम लोग इधर लाते हैं तो ये फाइव ऊपर में रहेगा और ये फोर नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पे आप इसी पर देख सकते हैं अनुपात कैसे है, तो ए अनुपात बी बराबर हो गया हमारा फाइव अनुपात यानी फाइव अनुपात फोर आ गया। तो यही है जो हम लोग को निकालने के लिए कहा गया था, तो ये इसका आंसर है। अब यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं कि कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर है। तो ये इस प्रकार से निकाला जाएगा, जो यहाँ पे दिया हुआ है लंबाई और परिमाप का अनुपात दिया हुआ था, तो ऐसे ही इसको बना लिया जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है रेलगाड़ी से। दो रेलगाड़ियाँ एक स्थान से दो समांतर पटरियों पर एक ही दिशा में चलना प्रारंभ करती है। उन रेलगाड़ियों की गति क्रमशः 45 किलोमीटर प्रति घंटा और 40 किलोमीटर प्रति घंटा है। तदनुसार 45 मिनटों बाद उन रेलगाड़ियों के बीच कितनी दूरी हो जाएगी? तो ये क्वेश्चन है, ऑप्शन भी आपका दिया हुआ है। दो किलोमीटर पाँच सौ मीटर, दो किलोमीटर सात सौ पचास मीटर, तीन किलोमीटर सात सौ पचास मीटर और तीन किलोमीटर दो सौ पचास मीटर। तो ये है क्वेश्चन जो कि रेलगाड़ी से संबंधित है और मैंने आप लोगों को चीज़ें बताई हुई हैं, तो आप लोग वहाँ से भी जा कर के सारी चीज़ों को देख सकते हैं और समझ सकते हैं। तो देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो मान लेते हैं यह कोई एक बिंदु है, यहाँ से ट्रेन वन और ट्रेन टू जो कि एक ही डायरेक्शन में जा रही है, इसलिए मैंने इसको इस प्रकार से बना दिया। तो ट्रेन वन का जो स्पीड है वो कितना है, तो वह है पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से इस वाले जाएगी इधर में, और ये जाएगी चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से एक ही दिशा में जा रही है। तो जब एक ही दिशा में जाती है तो दोनों के बीच में जो रिलेटिव स्पीड हो जाती है वो हमारा घट जाती है, माइनस हो जाती है। तो ये जो है पैंतालीस और चालीस है, तो यहाँ पे सीधे सीधे हम लोग यहाँ पे घटा लेते हैं, तो पैंतालीस माइनस चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो हमारा कितना निकल गया यहाँ पे, तो हमारा निकल गया पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। ये रिलेटिव स्पीड हो गया। जब दोनों ट्रेन एक ही डायरेक्शन में जाती है तब ये होता है, और अगर दोनों ट्रेन ट्रेन अलग अलग डायरेक्शन में जाती है तो वो ऐड होता है। तो मैंने आप लोगों को बता चुका था पिछली वीडियो में, आप लोग जाकर के देख सकते हैं, जहाँ पर मैथ्स वाले प्लेलिस्ट में आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो यहाँ पे जो रिलेटिव वेलोसिटी हम लोगों को मिल गया, स्पीड जो है पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है। अब इसको जो करना क्या है कि पैंतालीस मिनट तक इनको दौड़ाना है दोनों ट्रेनों को, तो पैंतालीस मिनट तक ये दौड़ेंगे यानी कि चलेंगे। यह स्पीड है और ये हमारा टाइम है, तो इसे हम लोग का डिस्टेंस निकल जाएंगे। डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम, ये होता है। तो स्पीड है हमारा पाँच किलोमीटर प्रति घंटा और ये पैंतालीस मिनट में है, जबकि ये किलोमीटर प्रति घंटा है तो इसको भी हम लोगों को घंटा में ही चेंज करना है, तो पैंतालीस बट्टा सिक्सटी हो जाएगा, तब हम लोगों का घंटा बन जाएगा। तो अब हमारा स्टैंडर्ड आ गया है, तो इसको हम लोग काट लेते हैं, ये बारह हो जाएगा, ये पैंतालीस बट्टा बारह हो गया। तो इसको जब हम लोग डिवाइड करते हैं तो ये तीन हो जाता है, नौ बट्टा बारह। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, तो तीन से फिर से काट देते हैं, तीन और ये चार हो जाएगा, यानी कि अब ये हो गया तीन, तीन बट्टा चार। तो ये हमारा किलोमीटर में है और ये जो है हमारा ये मीटर में निकलना है। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, ये तो तीन किलोमीटर तो हम लोगों को है ही, और ये जो तीन बटा चार है उसको अगर हम लोग मीटर में देखते हैं तो ये क्या हो जाता है, तो ये जो है किलोमीटर में हम लोग का हज़ार मीटर बराबर एक, एक किलोमीटर होता है। तो इस प्रकार से हम लोग इसी को यहाँ पे चेंज कर लेते हैं, तो यहाँ पे हज़ार से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस से हो जाएगा दो सौ पचास, तो हमारे यहाँ पे तीन किलोमीटर और ये पच्चीस ये पचहत्तर, सात सौ पचास हो गया, तो ये मीटर हो गया। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे देखेंगे कि जो टोटल जो किलोमीटर हुआ तीन किलोमीटर सात सौ पचास मीटर दोनों ट्रेन के बीच में जो है वो डिस्टेंस निकल गया। तो ये इस प्रकार से हम लोग निकालेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे जो रिलेटिव वेलोसिटी होता है वो कितना होता है उसको पहले देखना है, और साथ ही साथ यहाँ पे स्पीड इंटू टाइम जो है ये डिस्टेंस होता है वो निकल जाएगा। तो आप यहाँ पे देखेंगे ऑप्शन नंबर कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर जो है सी तीन किलोमीटर सात सौ पचास मीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि इस वाला क्वेश्चन का है आंसर, जो एक ही डायरेक्शन में जा रही थी दोनों ट्रेनें। तो ये इस प्रकार से इसको सॉल्व कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग जो है प्लेलिस्ट में जा कर के रेल रेलगाड़ी रेल वाला जो भी है वहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाएंगी, तो आप उसको भी देख करके समझ सकते हैं और आसानी से इस प्रकार क्वेश्चन को बना सकते हैं।